Hey everyone, welcome back to my channel. और इस वीडियो में गाइस हम दिल्ली यूनिवर्सिटी जो जर्नलिज्म का ENTRANCE EXAM होता है, जिन जिन बच्चों को Mass Communication में एडमिशन चाहिए दिल्ली यूनिवर्सिटी में और जो इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उसके लिए उन्हें कौन से टॉपिक प्रिपेयर करने हैं, कौन से उनके लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, ये मैंने पूरे जितने भी एग्ज़ाम पेपर हुए हैं उनके अब तक के सबको एनालाइज करके ये टॉपिक्स निकाले हैं और आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स इसमें पूछे जाते हैं वो होते हैं, देखिए अगर आप Mass Communication exam की तैयारी कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ करंट से ही जुड़ा पूछेंगे आपसे, कॉमन फैक्ट्स पूछेंगे जो हर एक मीडिया स्टूडेंट को पता होना चाहिए, क्योंकि आगे चल के आप एक मीडिया को ज्वाइन करेंगे तो आपकी जो जर्नल अवेयरनेस है वो बहुत ज़्यादा हाई होनी चाहिए, तो उसी से अकॉर्डिंग आपसे सवाल पूछे जाते हैं। तो न्यूज़पेपर एंड देयर फाउंडर्स, इसके बारे में इससे सवाल एक ना एक क्वेश्चन ज़रूर आता है और इसके ऊपर मैंने वीडियो अभी, अ, हाल ही में बनाई है, इससे पहले भी बनाई थी। आपको जो प्लेलिस्ट है मेरी मीडिया ENTRANCE EXAM की प्रिपरेशन की उसमें से मिल जाएगी। साथ ही अवार्ड्स जो है इसमें पूछे जाते हैं, कोई भी कॉमन अवार्ड्स जो होते हैं वो पूछे जाते हैं करंट के, ये भी मैंने, अ, कल ही ये वीडियो बनाई है अवार्ड्स के, आप वो देख सकते हो। अपॉइंटमेंट कौन हाल ही में नियुक्त किया गया है कहाँ पर, वो पूछा जाता है। ये बेसिकली किसी भी अपॉइंटमेंट का पूछ सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपसे मीडिया की अपॉइंटमेंट या प्रेस काउंसिल, प्रेस कमीशन इस तरीके का ही पूछेंगे, वो किसी की भी अपॉइंटमेंट पूछ सकते हैं कि इस वक्त जो करंट में कहीं भी कोई अपॉइंट हुआ है वो आपसे पूछा जा सकता है। साथ ही रैंकिंग एंड रिपोर्ट्स, मतलब जो रैंकिंग आपकी जारी होती रहती है, ग-, जैसे जेंडर गैप की, अ, रैंकिंग या फिर ह्यूमन इंडेक्स की या फिर ह्यूमन डेवलपमेंट, ये जो, अ, रैंकिंग जारी होती है इससे सवाल जो है पूछ लिया जाता है। करंट की कोई बुक लॉन्च हुई है या फिर कोई फेमस बुक है वो आपसे पूछी, हिस्टोरिकल बुक है वो पूछ ली जाती है। ये सब प्रिपेयर करना होता है। ये सारे ही कॉमन टॉपिक्स होते हैं जो आपसे एग्जाम में, ENTRANCE EXAM में पूछे जाएँगे। और साथ ही आपको अगर ये, अ, मतलब लिस्ट चाहिए तो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, मैं वहाँ ये पोस्ट कर दूँगी, आप वहाँ से इसको ले सकते हैं या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। साथ ही जो दूसरे टॉपिक है that is important government schemes, जो सरकारी योजनाएँ होती हैं जो हाल ही में सरकार लॉन्च करती है, करंट से जुड़ी हुई जो होती हैं, उनसे, अ, संबंधित जो स्कीम्स होती हैं वो भी वो सब पूछी जाती हैं। इससे भी एक दो सवाल पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में। साथ ही एब्रीविएशंस, जो कॉमन एब्रीविएशंस होती हैं वो पूछ ली जाती हैं। जैसे पिछली बार के दिल्ली यूनिवर्सिटी के 2018 के एग्जाम में आईओएस का पूछा गया था, साथ ही उन्होंने BARC Bhabha research atomic centre की भी जो है फुल फॉर्म पूछी थी इस तरीके से। और साथ ही आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस की जो जर्नल अवेयरनेस होती है वो आपसे पूछी जाती है, जो बेसिक कॉमन फैक्ट्स होते हैं वो आपसे पूछे जाते हैं।
ये भी आप मेरे चैनल से प्रिपेयर कर सकते हो। एक जी की जो मैं एक प्लेलिस्ट है मेरी जीके डेली डोज की, वहाँ पर मैं जीके से जो कॉमन फैक्ट्स होते हैं हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल के, वो अपलोड करूँगी, तो वहाँ पर से आप इसको प्रिपेयर कर सकते हो। साथ ही करंट अफेयर्स, करंट अफेयर में भी गाइज करंट अफेयर बहुत वास्ट टॉपिक है। अगर आप सारे करंट अफेयर्स करने लग जाओगे तो आप बिल्कुल प्रिपेयर नहीं कर पाओगे, इसलिए आप टॉपिक वाइज करो। साथ ही जितना मैं आपको करा रही हूँ आप वो भी कर लोगे तो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। और रीजनिंग, रीजनिंग भी जो है एक अच्छा खासा पार्ट रीजनिंग का पूछा जाता है इसमें। रीजनिंग से भी आपके तीस से पच्चीस से तीस क्वेश्चंस आ जाते हैं एग्जाम में, तो रीजनिंग भी आपको अच्छे से प्रिपेयर करनी है। तो ये कुछ कॉमन टॉपिक है। अगर आप जो है दिल्ली यूनिवर्सिटी के जर्नलिज्म की तैयारी कर रहे हैं ENTRANCE EXAM की, तो ये टॉपिक्स अगर आप कर लेंगे तो आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा, ये गारंटी है। साथ ही आप मेरे चैनल को फॉलो करके जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ, जो मैं आपको करा रही हूँ, आप वो भी कर लोगे तो भी आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, और पसंद आई तो प्लीज़ गाइज लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।